काशी विश्वनाथ बनारस में सबसे पहला हमला मोहम्मद गोरी ने किया था। तब मोहम्मद गोरी ने काशी घाट पर स्थापित तकरीबन 500 से ज़्यादा मंदिरों को ध्वस्त कर दिया था। आइए जानते हैं इसके इतिहास के बारे में, तब किस तरह हिंदुओं ने धर्म के सबसे बड़े आस्था के केंद्र को बचाया, किस तरह औरंगजेब ने एक मंदिर को ध्वस्त करके इसके ऊपर मस्जिद का निर्माण करवाया। ये किसी से छिपा नहीं है। हिंदुओं के संघर्ष के बाद अब सच्चाई सामने आ रही है। आइए हम यहाँ काशी विश्वनाथ मंदिर के इतिहास और इस्लामी आक्रांताओं की क्रूरता की चर्चा करते हैं और बताते हैं कैसे मोहम्मद गोरी और कुतुबुद्दीन ऐबक ने यहाँ तबाही मचाई। काशी में दसवीं और ग्यारहवीं शताब्दी में गहड़वाल वंश का शासन था, जो उस समय भारतीय उपमहाद्वीप की बड़ी राजपूत शक्तियों में से एक हुआ करते थे। एक समय उनका शासन कन्नौज तक फैला हुआ था। आज के उत्तर प्रदेश और बिहार के कई जिलों पर ये राजवंश वाराणसी को राजधानी बनाकर शासन करता था। इसके संस्थापक राजा चंद्रदेव चंद्रादित्य, उनके पुरखों का भी जिक्र मिलता है, जिन्होंने कमजोर होते गजनवी आक्रमणों के बीच एक अच्छी शासन व्यवस्था चलाई। तभी उस समय के शिलालेखों में उन्हें धरती का रक्षक भी कहा गया। तुर्कों के आक्रमण से उन्होंने साम्राज्य को सुरक्षित रखा। उस समय के दस्तावेजों की माने तो राजा भोज और कर्ण की मृत्यु के बाद जब वेदों की वाणी गायब हो रही थी, ऐसे समय में चंद्रदेव ने वाराणसी, अयोध्या और दिल्ली की रक्षा की। इसी राजवंश में प्रतापी राजा गोविंद चंद्र शासनकाल एक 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 चार एक एक पाँच पाँच भी हुए, जिन्होंने चालीस वर्षों से भी अधिक समय तक शासन किया। ये वही राजा हैं जिन्होंने राम मंदिर वाले स्थल पर एक मंदिर का निर्माण करवाया था। विष्णु हरि शिलालेख में इसका विवरण मिलता है, जो बाबरी विवादित ढांचे के मलबे में पाया गया था। तब का मुस्लिम इतिहासकार सलमान दावा करता है कि कान्यकुब्ज कन्नौज पर सालार मसूद ने कब्जा कर लिया था। हालांकि गोविंद चंद्र से हार के कारण इस्लामी आक्रांताओं को वहां से भागना पड़ा। तुर्क से वाराणसी को बचाने का श्रेय उन्हें ही दिया जाता है। उन्होंने एक विदेशी इस्लामी हमलावर को बुरी तरह हराया था। इस तरह हिंदू राजा अपनी जान पर खेलकर हिंदू धरोहरों की रक्षा करते रहे। लेकिन मोहम्मद गोरी ने बारहवीं शताब्दी के उत्तरार्ध में भारत में एक के बाद एक लूट और विध्वंस की घटनाओं को अंजाम दिया। सन ग्यारह सौ तिरानवे में कन्नौज के राजा जयचंद और कुतुबुद्दीन ऐबक के बीच यमुना नदी के किनारे चंदावर, अभी फिरोजाबाद में एक भीषण युद्ध हुआ, जिसमें जयचंद की मृत्यु हो गई। पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गोरी के बीच हुए युद्ध में इस्लामी सेना की जबरदस्त हार हुई थी, लेकिन अगले एक वर्ष में ही वो दोबारा लौटा और पृथ्वीराज चौहान की हार के साथ ही दिल्ली में इस्लामी सत्ता की स्थापना हो गई। जयचंद के खिलाफ युद्ध में खुद मोहम्मद गोरी और कुतुबुद्दीन ऐबक अपनी अपनी फौज के साथ था। जयचंद का कटा हुए सिर इन दोनों इस्लामी शासकों के सामने लाया गया। इसके बाद मोहम्मद गोरी वाराणसी की तरफ बढ़ा। पृथ्वीराज चौहान और जयचंद जैसे हिंदू राजाओं की मृत्यु के बाद वाराणसी को बचाने वाला शायद ही कोई था। वाराणसी में लूटपाट का भयंकर मंजर देखने को मिला। मंदिर के मंदिर तोड़ डाले गए। वाराणसी न सिर्फ एक धार्मिक नगरी थी, बल्कि व्यापार और वित्त का भी बड़ा केंद्र था ये स्थल। ऐसे में मोहम्मद गोरी ने मनमाने ढंग से लूटपाट मचाई। कहते हैं यहाँ से लूटे हुए माल को ले जाने के लिए उसे चौदह सौ ऊंटों की जरूरत पड़ी थी। कन्नौज जैसा बड़ा महत्वपूर्ण शहर भी इसके बाद प्रभावहीन हो गया और इल्तुतमिश के आक्रमण के बाद इसका बचा खुचा प्रभाव भी समाप्त हो गया। काशी विश्वनाथ मंदिर को भी इसी दौरान ध्वस्त किया गया। इसके बाद स्थानीय लोगों ने काशी विश्वनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण की जिम्मेदारी उठाई। राजा जयचंद के पुत्र हरीशचंद्र इस दौरान कन्नौज को फिर से स्थापित करने की कोशिश कर रहे थे।
जबकि कुतुबुद्दीन ऐबक सैयद जमालुद्दीन को नियुक्त कर वहां से निकल गया था। हरीशचंद्र और आम लोगों ने जब मंदिर का निर्माण पुनः शुरू कर दिया, तब कुतुबुद्दीन ऐबक ने चार वर्षों बाद फिर से अपनी फौज के साथ हमला किया और भारी तबाही मचाई। कुतुबुद्दीन ऐबक ने विश्वेश्वर, अविमुक्तेश्वर, कृतिवासेश्वर, काल भैरव आदि महादेव, सिद्धेश्वर, बानेश्वर, कपालेश्वर और बालीश्वर समेत सैकड़ों शिवालयों को तबाह कर दिया। इस तबाही के कारण अगले पाँच चार दशकों तक ये मंदिर इसी अवस्था में रहे। तुर्कों का शासन था और दिल्ली में उनकी अवस्था और मजबूत ही होती जा रही थी। ऐसे में कुछ एक साधु संतों के अलावा धर्म की मशाल को जिंदा रखने वाले लोग कम ही बचे थे। काशी वही है जिसके बारे में सातवीं शताब्दी में चीनी यात्री हवेन सांग ने वर्णन किया है कि उसने यहाँ सैकड़ों शिव मंदिर देखे और हजारों साधु श्रद्धालु भी अपने शरीर पर भस्म मल कर घूमते हुए उसे दिखे। उसने एक तीस मीटर ऊंची शिव प्रतिमा का भी जिक्र किया है। हालांकि तेरहवीं शताब्दी के मध्य में ही मोहम्मद गोरी की मौत हो गई और कुतुबुद्दीन ऐबक भी इस दशक के अंत तक मर गया, लेकिन दिल्ली सल्तनत का काशी पर कब्जा जारी रहा। इसके बाद इल्तुतमिश और फिर उसकी बेटी रजिया सुल्तान का शासन हुआ। इल्तुतमिश के समय ही एक जिक्र मिलता है कि जैन व्यापारी वास्तुपाल ने काशी विश्वनाथ मंदिर के पुनर्निर्माण के लिए एक लाख रुपए भेजे थे। स्थानीय स्तर पर हिंदुओं ने फिर से दबदबा बना लिया था। वास्तुपाल का नाम जब आया तो उनके बारे में बता दें कि वो गुजरात में वाघेला राजा वीरधवल और फिर उनके बेटे विशालदेव के प्रधानमंत्री हुआ करते थे। उन्होंने न जाने कितने ही मंदिरों का निर्माण करवाया। तब के लोकप्रिय जैन साधु हेमचंद्र के अनुयायी वास्तुपाल ने काशी और प्रयाग में मंदिरों के निर्माण करवाए। एक अंदाजा है कि उन्होंने उस समय 300 करोड़ रुपए मंदिरों के निर्माण पर खर्च कर दिए। हालांकि इस दौरान वाघेला राजाओं का सेना पर खर्च कम हो गया और अलाउद्दीन खिलजी से अंतिम राजा कर्ण को हार का सामना करना पड़ा। इस तरह से अनेक मुस्लिम आक्रांता ने भारत की संप्रभुता एवं सनातन धर्म के पर्यायवाची रहे काशी पर कई दफा हमला किया, पर कभी भी काशी के इतिहास को नष्ट नहीं कर सके। यह भगवान शिव का ही आशीर्वाद है कि आज भी यथावत विश्वेश्वर नाथ का shivling बनारस में स्थापित है और हम सब हिंदुओं की आस्था का सबसे बड़ा केंद्र। आपको मैं बता दूं कि आज भारत में सबसे ज्यादा विदेशी पर्यटक बनारस नहीं आते हैं। बनारस में हाल ही के दिनों में गोवा को भी पीछे छोड़ दिया। हर हर महादेव।